नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Mast Gardening से आपका दोस्त तिलक राज। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा नींबू के ऊपर 200 प्लस नींबू लाने का राज। दोस्तों, ये जो मेरा पौधा आप देख रहे हैं नींबू का, इसके ऊपर कम से कम 200 प्लस नींबू इस सीज़न के अंदर आएंगे और आ रहे हैं। और दोस्तों, ये सारा जो कमाल है Organic तरीके से है और इसके ऊपर मैं ज़्यादा कोई पैसा भी नहीं खर्च करता। इसका मैं आज आपको राज बताऊंगा। तो बहुत से लोग मेरे से पूछते, जब मैं होम गार्डन पेज पे कई बार अपनी फ़ोटो डाल देता हूं तो मेरे से टिप्स मांगते हैं कि ये बताओ। वैसे तो मैंने कई नींबू के बारे में वीडियो बना रखी है और टिप्स देता रहता हूँ, और हर बार जो मेरा टिप्स जो है एक ही तरह का होता है, क्योंकि एक तो उम्र के हिसाब से उम्र मेरी ज़्यादा है और मैं एडिटिंग नहीं कर सकता और कम से कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा बातें शेयर करने के बारे में बताता हूँ। तो दोस्तों, सबसे पहला तो काम ये करो कि इसको full sunlight में रखो और इसके लिए मैं कभी कोई केमिकल इस्तेमाल नहीं करता। केमिकल से अच्छे रिज़ल्ट नहीं मिलते, उल्टा पौधे ख़राब होते हैं। और सबसे बढ़िया तरीका इसको स्ट्रॉन्ग कैसे बनाया जाए अपने पौधे को, और अपने पौधे को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए मैं क्या करता हूँ, 4-5 मैं छोटे छोटे से काम करता हूँ। एक तो ये मेरे पास सरसों की खली है। ये सरसों की खली जो है मैं पानी में भिगो के हर 10 दिन के बाद इस पंप की सहायता से इसके ऊपर इसका पानी स्प्रे करता रहता हूँ। हर 10 दिन के बाद पानी स्प्रे करता हूँ और जो पानी बच जाता है, ये मेरे पास एक पानी का ड्रम है 50 लीटर का, मैं उसके अंदर डाल देता हूँ। पौधा मेरा full sunlight में रहता है। इसके 16 इंच का मेरा पोट है। इसके चारों साइडों पे मैंने अच्छी तरह वर्मी कंपोस्ट भर दी थी आज से 3 महीने पहले, और उसके बाद मेरे को दोबारा वर्मी कंपोस्ट डालने की ज़रूरत नहीं पड़ी। और इसके ऊपर नींबू के साइज़ देखो, ये गुच्छे के अंदर नींबू आ रहे हैं, ये देख रहे होंगे 10-10 नींबू आ रहे हैं इसके ऊपर। ये देखो, और इसके नीचे मैं झुक नहीं सकता, अगर झुक के दिखाऊं तो इसके अंदर कम से कम 30-40 नींबू आ रहे हैं। और आप देख लो, ये नींबू के साइज़ देख लो इसके अंदर। और ये पूरे साल भर इस पर फ्लावरिंग और नींबू आते ही रहते हैं। और वो क्यों आते हैं? Organic तरीके से आते हैं। और मैं सारा Organic तरीका ही इस्तेमाल करता हूँ। तो इसके लिए दोस्तों आपको जुनून और जज्बा चाहिए। कितने फूल आ रहे हैं इस समय इसके ऊपर, आप देखो चारों तरफ फूल ही फूल और नींबू ही नींबू लग रहे हैं। इसके ऊपर 200 प्लस नींबू आ रहे हैं। तो दोस्तों आपको एक जुनून और जज्बा जब तक नहीं पैदा होगा आप कुछ नहीं कर सकते। अगर आप ये सोचो कि मैं खाली नींबू का पौधा लगा दिया और मैंने पानी इस पर डालते रहना है और पानी से ही इसका आपके नींबू आ जाएंगे, तो ये मुश्किल काम है, बहुत ही मुश्किल काम है ये। तो उसके लिए थोड़ी सी मेहनत तो करनी पड़ती है। तो मैं अपने पौधों के ऊपर ये वर्मी कंपोज डालता हूँ। चारों तरफ आप देख रहे होंगे ये नींबू ही नींबू लग रहे हैं। फूल और नींबू की इतनी भारी मात्रा है, मैं गिन के नहीं बता सकता आपको। तो दोस्तों देख रहे होंगे ये किस तरह ये नींबू आ रहे हैं, छोटे बड़े चारों साइडों पे गुच्छों के अंदर ये नींबू आ रहे हैं। तो दोस्तों ज़्यादा नींबू लाने के लिए मेरा ये जो पानी का ड्रम है इसको इस्तेमाल करता हूँ और इसमें किचन वेस्ट जो मेरे घर से निकलती है इसके अंदर डाल देता हूँ पानी के इस डिब्बे के अंदर। ये थोड़े दिन पहले पालक के पत्ते डाले थे, उससे पहले मैंने करेले के छिलका डाला था, उससे पहले मैंने मूली के पत्ते डाले थे। तो हर हफ्ते कुछ ना कुछ मैं इस पर डाल देता हूँ और बड़ी थोड़ी मात्रा में डालता हूँ, 40-50 ग्राम की मात्रा में डालता हूँ। और ये पानी में डिज़ोल्व हो जाते हैं और यही पानी मैं अगले 24 घंटे के अंदर अंदर इस्तेमाल कर लेता हूँ और सारे पौधों को ये पानी डाल देता हूँ। और एक तो इससे हमारे पौधों जो हम किचन वेस्ट बनाते हैं उससे कोई भी स्मेल नहीं आती, क्योंकि पानी नहीं सारा ख़त्म हो जाता है और उसी के अंदर फिर दोबारा पानी भर लेता हूँ, ड्रम को फिर भर लेता हूँ और अगले दिन फिर इस्तेमाल कर लेता हूँ। कंटिन्यूस ये मेरा पानी चलता रहता है और ये बहुत ही एक स्ट्रॉन्ग पौधों के लिए एक शक्तिशाली टॉनिक बन जाता है और उसी की वजह से ये सारे मेरे पौधों के ऊपर ये फल लग जाते हैं। और ज़्यादा वीडियो को दोस्तों मैं लंबी नहीं करूँगा, मैं आपको दिखा दूँ ये आम के पौधे के ऊपर मेरा इस समय बोर लग रहा है और ये छोटा सा आम लगा हुआ है। दोस्तों ये सब कमाल करता हूँ मैं इसी टॉनिक से। और मैं अपना नंबर भी बता देता हूँ, 704 29 30 423। किसी मेरे दोस्त किसी भाई ने ज़्यादा जानकारी हासिल करनी हो तो मेरे से फ़ोन पे कर सकता है और मैं उन सबसे बात करता रहता हूँ। और अमरूद के पौधे पे मेरे अमरूद लग रहे हैं, उसको मैं दिखाऊंगा तो ज़्यादा वीडियो लंबी हो जाएगी, तो ज़्यादा मैं लंबी नहीं बनाना चाहता, इसलिए जो भी है जितनी बातें मैंने शेयर करी है आप समझ गए होंगे। चलता हूँ दोस्तों, धन्यवाद।